हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि phonepe में आप अपनी upi id कैसे पता कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। phonepe में एक नया अपडेट आया है, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आप अपनी upi id कैसे पता कर सकते हैं। और ये मैंने phonepe ऐप को खोल रखा है। phonepe ऐप में ये सबसे नीचे ये देखिए, ये माई मनी का ऑप्शन आ रहा है। ये माई मनी के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर ये यूपीआई लिखा हुआ है, यूपीआई बैंक अकाउंट, ये इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर मेरे ये तीन बैंक अकाउंट ऐड हैं। ये देखिए, ये पेटीएम, स्टेट बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा। ये मैं जैसे ये पेटीएम बैंक पर क्लिक करूँगा, ये मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। ये देखिए, ये साइड में, ये पेटीएम बैंक के साइड में ये एरो के निशान पे जैसे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पर ये मेरे नीचे तीन upi id शो हो जाएंगी। और ये देखिए, ये मेरी पेटीएम की upi id है। ये शुरू से ही शुरू होती है, पी से शुरू होती है और वाई बी एल तक है। और ये नीचे ये नया अपडेट आया है, ये अभी मैंने एक्टिवेट नहीं की है यहाँ पर, तो ये मेरी पेटीएम बैंक की अभी एक ही upi id है। और ये मैं आपको स्टेट बैंक की दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये मैंने इसकी तीन upi id कर ली हैं। ये नया अपडेट आया है phonepe में। ये मेरी वाई बी एल वाली तो पहले से ही एक्टिवेट थी, लेकिन ये मैंने आई बी एल और ए एक्स एल वाली को भी एक्टिवेट कर लिया है। एक्टिवेट होने के बाद ये मेरी यहाँ पर ये तीन तीन upi id बन गई हैं। अब ये शुरू से शुरू होती है, पी से शुरू होती है और वाई बी एल तक है। और ये, ये तीनों मेरी एक ही बैंक की हैं, स्टेट बैंक की। अगर मैं किसी को ये दूसरे नंबर वाली आई बी एल वाली भी दे दूँगा तो वो मेरे पैसे स्टेट बैंक में ही जाएंगे। और अगर मैं किसी को ये ए एक्स एल वाली भी दे दूँगा upi id तो भी मेरे पैसे जो, जो है स्टेट बैंक में ही जाएंगे, क्योंकि पहले हमारे बैंक की एक ही upi id बनती थी, लेकिन phonepe में अब एक नया अपडेट आया है जिससे कि हम हमारी दो और नई upi id बना सकते हैं एक्टिवेट करके। अगर आपने एक्टिवेट कर ली हैं तो आपकी भी ये तीन तीन upi id बन गई हैं। आप किसी को भी ये अपनी ए एक्स एल वाली भी दे सकते हैं upi id और आई बी एल वाली भी upi id दे सकते हैं। और किसी भी साइट पर अगर आपको पेमेंट करनी है तो ये आप ये ए एक्स एल वाली भी लगाकर पेमेंट कर सकते हैं और आई बी एल वाली भी लगाकर पेमेंट कर सकते हैं। बस यही है आपकी phonepe की upi id। इस तरह से आप किसी से भी पैसे ले सकते हैं या किसी को भी अपनी upi id से पैसे दे सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।